नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं हम आपके ही अपने चैनल EDU4YOU में। मेरा नाम है आशीष चौरसिया और दोस्तों आपको एक बात बता दूं, यहाँ पर ये ऐसे वीडियो ना आपको जो नोट्स पर आधारित होते हैं रोजाना सुबह देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप अगर दे रहे हैं किसी CTET का एग्जामिनेशन या TET का एग्जामिनेशन, तो सोचिए दोस्तों कि आपके ना दो नंबर तो यहाँ पक जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो वीडियो अगर पूरा देखना, अगर बीच में कहीं भी छोड़ते हो ना तो भाई आपको हो सकता है कि वो नंबर ना मिले। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करेंगे हम बिना टाइम वेस्ट किए आज का हमारा ये वीडियो। दोस्तों यहाँ पर आज हम बताने वाले हैं आपको जीन पियाजे के बारे में। भाई जीन पियाजे के बारे में जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन बन सकते थे ना, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे यहाँ पर। भाई जीन पियाजे जी को आप लोग सभी लोग जानते होंगे और जिन्होंने संज्ञानात्मक विकास दिया हुआ था, ये बात तो सबको पता है। एक बात और बताना चाहूँगा दोस्तों आपको कि जो ये निवासी थे, ये कहाँ के निवासी थे दोस्तों? ये स्विट्जरलैंड के निवासी थे। कहाँ के निवासी थे? स्विट्जरलैंड के। दोस्तों ये बात समझ में आ गई, स्विट्जरलैंड के रहने वाले थे। आगे हम चलेंगे तो यहाँ पर सहयोगी, इनके सहयोगी कौन थे दोस्तों? ये ना बारबेल इनके सहयोगी थे। ये चीज़ थोड़ा सा आप लोग ना याद रख लेना, ज़्यादा बेटर रहेगा। आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे जीन पियाजे जी ने संज्ञानात्मक पक्ष पर संज्ञानात्मक विकास का प्रतिपादन किया था, आप सभी लोग जानते हैं, इसीलिए इन्हें विकासात्मक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। दोस्तों आपने सुना होगा, कई बार आप कंफ्यूज हो जाते होंगे कि विकासात्मक मनोविज्ञान के जनक और संज्ञानात्मक विकास के जनक। तो भाई यहाँ पर जब भी आपको पूछा जाए ना विकासात्मक मनोविज्ञान के जनक, तो आपको लगाना है जीन पियाजे। दोस्तों आप सभी जानते हैं विकास के बारे में अगर हम बात करेंगे तो विकास जो होता है दोस्तों ये माता के गर्भ से स्टार्ट होता है और स्टार्ट होकर ना ये जीवन भर चलने वाली एक प्रक्रिया होती है। ये बच्चे की गर्भावस्था से चालू होती है और बच्चों के ना मृत्यु पर्यंत ये क्या होती है, खत्म होती है। अब दोस्तों आप सभी को पता है ये बात कि जीन पियाजे जी ने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाओं के बारे में हमें बताया हुआ है। भाई इन अवस्थाओं से ना हमेशा क्वेश्चन बनेगा, हमेशा। तो चलिए इन अवस्थाओं के बारे में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। पहले हम देखेंगे संवेदी पेशी अवस्था। अब दोस्तों आपने संवेदी पेशी अवस्था सुना होगा, ये होती है जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था होती है। कब से कब तक की होती है? जन्म से दो वर्ष तक की, याद कर लें आप इसे। भाई इस अवस्था का अगर मैं दूसरा नाम आपसे पूछूं दोस्तों, तो इसे ना हम इंद्रिय गामक अवस्था या इंद्रिय जनक अवस्था के नाम से भी इसे हम जानते हैं। ये चीज थोड़ा सा आप लोग याद रखें। अब इस अवस्था में क्या होता है दोस्तों, जो शिशु होता है, जो बालक होता है, वो क्या करता है, अपनी संवेदनाओं और शारीरिक क्रियाओं के माध्यम से सीखता है। अभी समझाता हूँ संवेदनाएं और शारीरिक क्रियाएं क्या होगी। दोस्तों क्या होता है, इस अवस्था में जो बच्चा होता है ना, वो वस्तुओं को देखकर, उन्हें सुनकर, उन्हें स्पर्श करके, उनकी गंध लेके, आदि चीजों से सीखता है, उनका स्वाद लेकर सीखता है। मतलब ये कहना तात्पर्य होगा सिर्फ और सिर्फ दोस्तों वो ज्ञान इंद्रियों का प्रयोग करके सीख रहा है। आंख, कान, नाक आदि कर आदि का प्रयोग करके कब सीख रहा है? संवेदी पेशी अवस्था, जो जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था है। दोस्तों एक बात और बता दूं, इस अवस्था में शिशु क्या करता है? अपने हाथ पैर चलाना व शब्दों को बोलना भी क्या होता है, सीख जाता है। इसी अवस्था में ध्यान रखना है इस बात का। भाई अगर हम आगे बात करें दूसरी अवस्था की, इससे पहले कहूँगा दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण ये वीडियो होगा तो उन्हें भी कहीं ना कहीं ये हेल्प मिलनी चाहिए। चलिए दोस्तों तो अगली अवस्था लेते हैं हम। यहाँ पर है पूर्व वैचारिक अवस्था। इसका अगर आपको जो ज़्यादातर नाम पूछा जाता है वो होगा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, जो होती है दो से सात वर्ष की। भाई दूसरे नंबर की स्टेज है। दोस्तों क्या होता है इस अवस्था में, क्या होता है इस अवस्था में ना शिशु ना दूसरे के संपर्क में रहने लग जाता है, जैसे खिलौने के संपर्क में ज़्यादा आ जाता है, अनुकरण करके चीज़ें सीखने लग जाता है। मतलब क्या होता है अनुकरण दोस्तों, अनुकरण मतलब आप किसी को देखकर उसकी नकल उतारते हो तो उसे हम अनुकरण कहते हैं। मतलब खिलौने से संपर्क उसका हो जाता है और दोस्तों आप क्या करता है वो अनुकरण करके सीखना प्रारंभ कर देता है। आगे चलते हैं। इस अवस्था में मतलब ये जो जन्म से दो से सात वर्ष तक की अवस्था में है, इससे ना उसे अक्षर लिखना, गिनती गिनना, रंगों को पहचानना, वस्तुओं को क्रम में रखना, हल्की भारी वस्तुओं का ज्ञान होना और माता-पिता की आज्ञा मानना और पूछने पर उनका नाम बताना, ऐसे छोटे-छोटे कार्य का क्या होता है बच्चा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में करने लग जाता है। दोस्तों आगे मैं चलूं तो इस अवस्था में क्या होता है, ध्यान रखना दोस्तों, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. बच्चा जो होता है ना तार्किक रूप से चिंतन करने की ये अवस्था नहीं होती है, ये याद रखना। कई बार आपसे पूछा जाएगा तो ये ना तार्किक चिंतन करने बच्चा इस अवस्था में योग्य नहीं होगा। आई थिंक क्लियर है सारा कुछ अभी तक आप लोगों को। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर पूछा जा रहा है हमसे तीसरी और चौथी अवस्था के बारे में। दोस्तों तीसरी अवस्था यहाँ पर आती है आपके पास मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो होती है सात से बारह वर्ष। भाई ये एक वैचारिक अवस्था है और चिंतन के लिए बच्चा यहाँ पर तैयार हो गया है। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर इस अवस्था में बच्चा जो होता है क्या करता है दोस्तों यहाँ पर ना, और लेकिन उसका चिंतन केवल और केवल मूर्त वस्तु, मूर्त मतलब प्रत्यक्ष वस्तुओं तक ही सीमित होता है। ये चीजें यहाँ पर नोट डाउन करने वाली है दोस्तों। मैं कहना चाहूंगा कि जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है सात से बारह वर्ष, यहाँ पर बच्चा अमूर्त वस्तुओं के बारे में चिंतन नहीं कर पाता है, ध्यान रखना। ऐसा यहाँ पे कहा जा रहा है, मतलब यहाँ कहा जा रहा है जैसे केवल मूर्त और प्रत्यक्ष वस्तुओं तक ही चिंतन उसका सीमित हो जाता है। इसीलिए दोस्तों इसे हम मूर्त चिंतन की अवस्था के नाम से भी जानते हैं। अगर यहाँ पर दोस्तों पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की जगह आपका ना मूर्त चिंतन अवस्था भी आई तो भी आपको यही अवस्था लगानी है, सात से बारह वर्ष। Is that clear? आगे चलेंगे मेरे दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ कहा जा रहा है इस अवस्था में बालक जो होता है दो वस्तुओं के बीच में ना अंतर करना, उनकी तुलना करना, उन उस उनकी समानता असमानता को पहचानना, सही और गलत के बारे में भेद करने लग जाता है। Is that clear? कई बार आपसे ये पूछा जाएगा दोस्तों कि सही और गलत के बारे में बच्चा तार्किक रूप से कब सोचने लग जाता है, तो वो होगी आपकी यहाँ पर क्या, संक्रियात्मक अवस्था, है ना। सही गलत के में भेद कब करने लग जाता है, तो वो होगी आपकी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, सात से बारह वर्ष की अवस्था। आगे चलूंगा दोस्तों, इस अवस्था में क्या होता है, बालक दिन, तारीख, महीने आदि बताने की योग्य हो जाता है। जैसा कि आपको बताया था, आप उससे कोई डेट पूछते हैं, आप उससे कोई दिनांक पूछते हैं, कोई वर्ष पूछते हैं ना, तो बच्चा यहाँ पर आपको बताने के काबिल हो जाएगा। अगली अवस्था आती है दोस्तों यहाँ पर औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जो 12 वर्ष से 15 वर्ष की अवस्था मानी जाती है। इस अवस्था में क्या होता है, किशोरों के साथ रहते रहते आमूर्त चिंतन करने योग्य बच्चा हो जाता है। तार्किक अवस्था होती है, समस्या समाधान के गुण उसके अंदर आ जाते हैं, मतलब बच्चा काफी यहाँ पर कहूँ तो डेवलप हो चुका है मेरे दोस्तों। यहाँ पर बच्चा समस्या समाधान के लिए जाना जाता है, तार्किक रूप से सोच के लिए जाना जाता है। ये चीजें आप थोड़ा सा ना यहाँ पर याद रखना। आपसे जब भी पूछा जाए दोस्तों कि समस्या समाधान की अवस्था कौन सी है, तो आप लगाएंगे इस अंतिम अवस्था को। Is that clear? भाई सारा कुछ I think आपको पानी की जैसे क्लियर होगा जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाओं के बारे में भी आपको एकदम क्लियर हुआ है कि नहीं हुआ है, ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा दोस्तों आप लोग। अभी फिलहाल हम आपको रखते हैं अधिगम की ओर। भाई अधिगम स्थानांतरण का नाम आपने सुना होगा, बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज होंगे अधिगम स्थानांतरण क्या होता है दोस्तों। पहली बात तो ये बता दूं, प्रतिपादक कौन है, थॉर्नडाइक है। ये चीजें आप याद रखें, प्रतिपादक कौन है, थॉर्नडाइक जी हैं। अब दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखें, हम बात करें अधिगम स्थानांतरण होता क्या है। भाई एक स्थिति में सीखा हुआ ज्ञान अगर आप किसी दूसरी स्थिति में प्रयोग कर लें तो दोस्तों ये कहलाता है अधिगम का स्थानांतरण। Is that clear? अब यहाँ पर ना आपने बहुत सारे अधिगम स्थानांतरण के बारे में सुना होगा, आपने सुना होगा दोस्तों सकारात्मक होता है, नकारात्मक होता है, शून्य होता है, तो कहीं ना कहीं आपके अंदर कुछ कंफ्यूजन जरूर होंगे। तो चलिए उस कंफ्यूजन को करते हैं आज दूर। भाई यहाँ पर सकारात्मक स्थानांतरण की बात हो रही है। सकारात्मक क्या होगा दोस्तों, इसे ना हम धनात्मक स्थानांतरण के नाम से भी जानते हैं, इसे हम अनुकूलित स्थानांतरण के नाम से भी जानते हैं। ये तीन नाम है इसके। तो यहाँ क्या होगा, एक स्थिति में आपने कोई ज्ञान सीखा है, वो दूसरी स्थिति में ना वो ज्ञान आपको काम आए या उस चीज को दूसरी स्थिति में सीखने में आपकी मदद करें, तो ये अधिगम का सकारात्मक स्थानांतरण होता है। जैसे मान लेते हैं दोस्तों, आप इसको साइकिल चलाने की कोशिश कर रहे थे, आप साइकिल चलाना सीख गए हैं, तो डेफिनेटली आप जब स्कूटी चलाना सीखोगे ना तो ये साइकिल का जो ज्ञान आया है आपको साइकिल चलाने का, वो आपको स्कूटी सीखने में थोड़ी मदद करने वाला है। तो इसे हम कहते हैं अधिगम का स्थानांतरण, मतलब धनात्मक स्थानांतरण, यहाँ काम आया है दोस्तों। अगर दोस्तों आपने संस्कृत भाषा का ज्ञान है तो ये हिंदी विषय सीखने में भी आपको मदद करेगा। तो ये भी क्या हुआ, सकारात्मक हुआ। बात करेंगे दूसरे नंबर में नकारात्मक की। नकारात्मक आप इसे कह सकते हैं, ऋणात्मक इसे कह सकते हैं, या आप इसे कह सकते हैं प्रतिकूल स्थानांतरण। दोस्तों इसमें क्या होता है, नकारात्मक में एक स्थिति में सीखा हुआ ज्ञान आपके में दूसरी स्थिति में बाधा उत्पन्न करेगा, ये सहायता नहीं करेगा, उल्टा क्या करेगा, बाधा उत्पन्न करेगा। तो उसे हम नकारात्मक अधिगम स्थानांतरण के नाम से उसे हम जानते हैं। मान लेते हैं, इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों, जैसे कि आपने अमेरिका में ड्राइविंग सीखी है तो कहीं ना कहीं आप हिंदुस्तान में, इंडिया में आके ड्राइविंग करेंगे तो भाई ये नेगेटिव इफेक्ट डालेगा, आपको ड्राइविंग उतने अच्छे से नहीं बनेगी, एक्सीडेंट आदि हो सकता है। तो ये इसका ना नेगेटिव है। आपने वहाँ ड्राइविंग सीखी अमेरिका में, पर इंडिया में उसका कोई भी काम नहीं आया, तो ये क्या हुआ, आपका नकारात्मक स्थानांतरण हुआ। दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखें, जैसे आप कला के छात्र हैं, आर्ट्स आपका विषय है, तो भाई आप गणित पढ़ने में जाएंगे ना तो आपको यहाँ पे बाधा उत्पन्न होने वाली है, किसी प्रकार की कोई सहायता नहीं मिलेगी दोस्तों। तो ये होगा आपका यहाँ पर नकारात्मक। अब बात कर लेते हैं शून्य अधिगम स्थानांतरण। अब शून्य अधिगम स्थानांतरण में क्या होगा दोस्तों, इसका ना लेना देना नहीं होगा। एक परिस्थिति में सीखा हुआ ज्ञान ना ही तो दूसरी परिस्थिति में बाधा डालने वाला है और ना ही तो काम आने वाला है, मतलब जीरो। तो इसीलिए इसे हमने दोस्तों शून्य स्थानांतरण, अधिगम स्थानांतरण कहा है। और दोस्तों जैसे आप लोगों ने कबीर के दोहे रट लिए हैं, अब आपको रहीम के दोहे रटने के लिए कहेंगे तो सेम समय लगने वाला है, आपको किसी प्रकार की कोई मदद नहीं होने वाली है दोस्तों। तो ये होता है शून्य अधिगम स्थानांतरण। I think आपने सीख लिया है। आगे थोड़ी सी बात करूंगा यहाँ अधिगम वक्र के बारे में, जो ना अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपके जहन में ये क्वेश्चन उठ भी रहा था काफ़ी दिनों से। I think कुछ बच्चों ने पूछा भी हुआ था मुझसे। यहाँ देखें तो I think नीलम वर्मा जी ने और अनम सिद्दीकी ने इस क्वेश्चन को समझाने के लिए कहा भी हुआ था। तो चलिए इनकी डिमांड में क्वेश्चन को हम समझाएंगे। आगे चलेंगे दोस्तों। भाई अधिगम वक्र हम उसे कहते हैं जिसमें सीखने में अधिक, शून्य या कम आदि को प्रदर्शित करता है। आप सीख कैसे रहे हैं, कम सीख रहे हैं, ज़्यादा सीख रहे हैं, कुछ भी नहीं सीख रहे हैं, उसको प्रदर्शित करने वाला एक वक्र होता है, उसे आप हम ना अधिगम वक्र कहते हैं। अब दोस्तों देखिए, आपको पहले नंबर में यहाँ दिखाई दे रहा है सरल वक्र आपको दिखाई दे रहा है। आप ध्यान से देखेंगे सरल वक्र का तात्पर्य है जिसमें सीधी लाइन आपको दिखाई दे रही है। भाई सीधी लाइन दिखाई दे रही है, इसका तात्पर्य क्या है? इसमें क्या होता है दोस्तों, जब सीखने की गति एक समान होती है, है ना, तो क्या बनता है, सरल रेखीय वक्र बनता है जब बच्चा समान गति से सीख रहा है।
अब दूसरी हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको उन्नतोदर वक्र दिखाई दे रहा है। इसमें क्या होता है दोस्तों, सीखने की गति ना पहले कैसी होगी, तीव्र होगी, पर धीरे धीरे समय के साथ आपका सीखना कैसा हो जाएगा, धीरे हो जाएगा, तब ये वक्र बनेगा। आप इस चीज को लिख लीजिए दोस्तों कहीं पर, या अभी स्क्रीनशॉट लेने का भी मैं कहूँगा कि ये आपकी ना बहुत बड़ी मदद करने वाला है दोस्तों। आगे चले हम दोस्तों यहाँ पर, तो नतोदर वर्ग यहाँ वक्र आपको दिखाई दे रहा है। इसमें क्या होता है, आरंभ में सीखने की गति दोस्तों मंद होती है और धीरे धीरे क्या हो जाती है, गति आपकी बढ़ जाती है, तो ये वक्र बनता है। ध्यान रखना इन तीनों वक्र का दोस्तों। इनमें से क्वेश्चन बन सकते थे, इसीलिए मैंने आपको बताया। अब आप पढ़ना चाहते हैं कोहलबर्ग के बारे में या पढ़ना चाहते हैं दोस्तों आप जीन पियाजे जी के बारे में, तो कमेंट बॉक्स में लिखना। इसका भी इसी तरह स्टोरी बेस्ड वीडियो बना दूंगा जो आपको सुनने में काफ़ी रोचक लगेगा और चुटकियों में आपको ये सारी चीज़ें याद हो जाएगी। दोस्तों आपको जरूर मिलना चाहिए LIVE CLASS में सुबह 11 बजे, रात 9 बजे, और मिलना चाहिए शाम 7 बजे की LIVE CLASS में। ऐसे वीडियो देखने के लिए आपको सुबह 6 बजे देखना चाहिए। हमारे पीडीएफ नोट्स या आपको नोटिफिकेशन पाने के लिए ज्वाइन करना चाहिए हमारा टेलीग्राम चैनल। ज्वाइन करने की क्या प्रोसेस है, आप सिंपली प्ले स्टोर में जाएं, टेलीग्राम चैनल डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद वहां पर EDU4YOU सर्च करें। नहीं मिल रहा है चैनल तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है, वहां जाएं और वहां से आप सिंपली लिंक पर क्लिक करें और जुड़ जाएं हमारे टेलीग्राम चैनल से। Thank you so much for watching this video. दोस्तों आपको LIVE CLASS में ज़रूर मिलना है जो अगली LIVE CLASS होने जा रही है।